हेलो बच्चों, आज हम लोग plastid के बारे में पढ़ेंगे। So let's start about plastid. Plastid are present only in plant cell. Plastid केवल प्लांट cell में प्रेजेंट होता है, एनिमल cell में प्रेजेंट नहीं होता है। Okay, there are two types of plastid, chromoplast, coloured plastid and leucoplast, white are colourless plastid. देखिए, हमारी NCERT क्या कहती है कि plastid दो टाइप के होते हैं, एक होता है क्रोमोप्लास्ट और एक होता है ल्यूकोप्लास्ट। इन अनदर बुक अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें आपको plastid थ्री टाइप्स के देंगे, कहेंगे chloroplast, क्रोमोप्लास्ट और ल्यूकोप्लास्ट। थ्री टाइप के plastid आपको बताएंगे। लेकिन अकॉर्डिंग टू NCERT आप क्या देखेंगे, plastid ओनली टू टाइप्स के होते हैं। कौन कौन से? क्रोमोप्लास्ट, कलर्ड plastid. क्रोमो मतलब, क्रोम मतलब कलर, प्लास्ट मतलब plastid, यानी chromoplast, colour plastid, leucoplast, leuco means white. तो ल्यूकोप्लास्ट कौन से plastid होंगे? Colourless plastid. अभी हम इसका diagram भी देखेंगे, तो आप लोग देखते रहिए। diagram बहुत अच्छे से, बहुत इजी वे में आपको diagram क्लियर हो जाएगा, और diagram क्लियर हो गया तो मीन्स सब कुछ क्लियर हो गया आपको। Plastid containing the pigment chlorophyll are known as chloroplast. वो plastid जिसमें क्लोरोफिल मतलब वो plastid जिसमें क्लोरोफिल होता है उसे, क्लोरोफिल का पिगमेंट होता है उसे chloroplast कहते हैं। ओके, यानी जिनमें क्लोरोफिल होता है, क्लोरोफिल की वजह से क्या होता है, पत्तियों का कलर ग्रीन कलर होता है ना, तो जिसमें क्लोरोफिल होता है उसे chloroplast कहते हैं। Chloroplast are important for photosynthesis in plants. Plants में फोटोसिंथेसिस के लिए, what is photosynthesis? Photo means होता है लाइट, सिंथेसिस मीन्स प्रिपेयर करना। लाइट की प्रेजेंस में बनाने की, फूड बनाने की प्रोसेस को क्या कहते हैं? फोटोसिंथेसिस। तो जो chloroplast होता है वो फोटोसिंथेसिस, प्लांट्स में फोटोसिंथेसिस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्यों इंपॉर्टेंट होता है? क्योंकि chloroplast में ही क्लोरोफिल होती है और क्लोरोफिल ही सनलाइट को ट्रैप करती है, जिससे कि प्लांट्स जो है वो अपना फूड प्रिपेयर कर पाते हैं। Chloroplast also contain various yellow और, और, और orange pigment in addition to chlorophyll. Chloroplast में कई सारे और पिगमेंट होते हैं, येलो पिगमेंट भी होते हैं, ऑरेंज पिगमेंट भी होते हैं क्लोरोफिल के अलावा, मतलब उनमें ग्रीन पिगमेंट के अलावा येलो और ऑरेंज पिगमेंट भी होते हैं। किस में कह रहा है? chloroplast में, तो इसलिए उसको क्रोमोप्लास्ट कह देंगे। Leucoplast are the primarily organelle in which material such as starch, oils and protein granules are stored. Leucoplast केवल वो ऑर्गेनली है जिसमें starch, oil, protein granules store रहते हैं, जिसमें वो ल्यूकोप्लास्ट जिसमें स्टार्च प्रेजेंट होता है उसे अमाइलोप्लास्ट कहते हैं। What we call वो plastid जिसमें स्टार्च प्रेजेंट होता है उसको हम क्या कहते हैं? अमाइलोप्लास्ट। और ऑयल जिसमें प्रेजेंट होता है उसे हम क्या कहते हैं? एलियोप्लास्ट। क्या कहते हैं? एलियोप्लास्ट। एंड जिसमें प्रोटीन प्रेजेंट होता है उसे एल्यूरोप्लास्ट कहते हैं। चलिए हम इसकी स्पेलिंग राइट कर लेते हैं, नहीं तो आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा। हमारे क्वेश्चन, मतलब प्रोनाउंसिएशन आपको सही से समझ में नहीं आ रही होगी। अमाइलोप्लास्ट, ये अमाइलोप्लास्ट क्या है? ये ल्यूकोप्लास्ट का टाइप है। इसमें क्या ये वो जो वो plastid, वो प्लास्ट ल्यूकोप्लास्ट जिसमें स्टार्च ग्रेन्यूल्स स्टोर्ड होते हैं उन्हें अमाइलो, अमाइलो मीन्स स्टार्च, उसे अमाइलोप्लास्ट कहते हैं। Now aleuroplast, aleuroplast कौन सी plastid है? जिसमें प्रोटीन, मतलब जिसमें प्रोटीन स्टोर्ड हो उसे एल्यूरोप्लास्ट कहते हैं। एल्यूरॉन मतलब प्रोटीन की लेयर, तो मक्का उक्का जो होती है ये उसमें प्रोटीन की लेयर होती है। फिर उसके बाद हम तीसरी कौन सी ल्यूकोप्लास्ट की बात किए थे? एलियोप्लास्ट। एलियोप्लास्ट इस, इसमें क्या स्टोर होता है? फैट्स या oil. Okay, now we will talk, uh, another things. The internal organization of plastid consist of numerous membranous layer embedded in a material called the stroma. Internal organization कह रहा है plastid की। अब हम अगर स्ट्रक्चर ड्रॉ कर ले plastid की तो ज्यादा बेटर होगा हमें समझने के लिए। Let us draw, draw the structure of chloroplast. तो chloroplast जैसा कि हम जानते हैं, chloroplast में हम क्लोरोफिल का स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहे हैं। क्लोरोफिल जो होता है वो डबल मेम्ब्रेनस होता है। इसमें जो बाहर वाली मेम्ब्रेन होगा उसका नाम आउटर मेम्ब्रेन होगा। एक मिनट पे पेन चेंज कर लेते हैं। और जो इनर मेम्ब्रेन होगी उसका नाम आ, क्या होगा? इनर मेम्ब्रेन होगा। ओके, तो outer membrane and inner membrane, इसका दो नाम होता है। इसके अंदर जो है क्वाइन लाइक स्ट्रक्चर पाए जाते हैं। इन क्वाइन लाइक स्ट्रक्चर को एक क्वाइन, इसको एक को क्या कहेंगे? थैलाक्वाइड। ऐसे कई सारे इसमें थैलाक्वाइड पाए जाते हैं। तो ऐसे क्वाइन लाइक स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं? थैलाक्वाइड। कई सारे थैलाक्वाइड एक के ऊपर एक स्टैक्ड होते हैं, इसे हम ग्रैना कहते हैं। एक को ग्रैनम कहते हैं और कई सारे को ग्रैना कहते हैं। ठीक, तो इसमें कई सारे ऐसे ग्रैनम प्रेजेंट होते हैं।
अब ये जो ग्रैनम होते हैं, एक ग्रैनम दूसरे ग्रैनम से जुड़े होते हैं, अटैच होते हैं, और ये किसके द्वारा अटैच होते हैं? स्ट्रोमल लैमली के द्वारा। किसके द्वारा अटैच होते हैं? स्ट्रोमल लैमली के द्वारा। ओके, तो एक ग्रैना दूसरे ग्रैना से स्ट्रोमल लैमली द्वारा जुड़े होते हैं। इनके बीच में जो फ्लूइड पाया जाता है उसे स्ट्रोमा कहते हैं। तो chloroplast डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर है, outer membrane we call outer membrane this and inner membrane, और, uh, what we call thylakoid. उसके बाद इसका मैट्रिक्स को हम क्या कहते हैं? स्ट्रोमा। ठीक, उसके बाद ये स्ट्रोमा हो गया, ये स्ट्रोमल लैमली हो गई। उसके बाद हम ncert को रीड आउट करते हैं। एक बार आपको क्लियर हुआ होगा थोड़ा बहुत। The internal organization of plastids consists of numerous membranous layer embedded in a material called stroma. Stroma में कई सारे न्यूमरस मेम्ब्रेनस लेयर आपने देखी जो कि उसमें, अ, स्ट्रोमा के अंदर एम्बेडेड हुई थी। The internal plastid are similar to mitochondria in external structure. जैसे माइटोकॉन्ड्रिया का एक्सटर्नल स्ट्रक्चर कैसा होता है, रॉड शेप या स्फेरिकल, सेम उसी तरह से plastid का भी एक्सटर्नल स्ट्रक्चर होता है। ठीक है, तो उसमें ज्यादा डिफरेंसेस नहीं होते हैं। एक सेकेंड, plastid का स्ट्रक्चर माइटोकॉन्ड्रिया के एक्सटर्नल स्ट्रक्चर से सेम होता है। Like mitochondria, plastid also have their own DNA and ribosome. जैसे plastid का अपना डीएनए और राइबोसोम होता है, वैसे, अ, सॉरी, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया का अपना डीएनए और राइबोसोम होता है, उसी तरह से plastid का भी अपना डीएनए और राइबोसोम होगा। इसलिए हम इन्हें भी क्या कहेंगे, सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली कहेंगे। माइटोकॉन्ड्रिया और राइबोसोम, अ, plastid को दोनों को हम सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली क्यों कहते हैं, क्योंकि ये, अ, मतलब खुद से, अ, मैक्सिमम चीजें अपना खुद से कर सकते हैं। ठीक है, तो इन्हीं इसलिए इसे सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली कहते हैं। तो हमने दो स्ट्रक्चर ऐसे पढ़े, जैसे कि हम पिछले में पढ़े थे माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में। माइटोकॉन्ड्रिया में भी अपना डीएनए पाया जा रहा था और राइबोसोम, तो ये प्रोटीन बना लेते हैं। ठीक है, राइबोसोम प्रोटीन फैक्ट्री होता है और, अ, chloroplast को किचन ऑफ the cell कहते हैं। तो इस तरह से ये अपना जो है प्रोटीन बना लेते हैं और सारा काम अपना खुद करते हैं, इसलिए इन्हें क्या कहते हैं, ये इन्हें सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेली कहते हैं। अगर हम plastid के फंक्शन की बात करें तो देखिए जैसा कि हमने पढ़ा था ल्यूकोप्लास्ट, ये तीनों किसके टाइप थे? ल्यूकोप्लास्ट के। तो ल्यूकोप्लास्ट के बारे में जैसा आप जान रहे हैं कि ये फूड को स्टोर करने का काम करता है, ठीक है, जैसे कि स्टार्च को स्टोर करेगा, ऑयल, ऑयल ड्रॉपलेट्स को स्टोर करेगा और प्रोटीन को। उसके बाद जो क्रोमोप्लास्ट होता है वो पॉलिनेशन में हेल्प करता है। क्रोमोप्लास्ट की वजह से प्लांट्स में कलर आते हैं और प्लांट्स में कलर आते हैं इसलिए, अ, उसके ऊपर, अ, इंसेक्ट या सारी चीजें अट्रैक्ट होती हैं और जब वो अट्रैक्ट होती हैं तो उनके सीड को डिस्पर्स करने में, फ्रूट को डिस्पर्स करने में और, अ, पॉलिनेशन करने में हेल्प करती हैं। और chloroplast की वजह से तो हम तीन टाइप पढ़े थे, क्रोमो, ल्यूकोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट और chloroplast. तो chloroplast के बारे में आप जानते हैं कि फोटोसिंथेसिस होता है। तो इस तरह से, अ, तीन फंक्शन आपको पता चल गया कि ल्यूकोप्लास्ट फूड को स्टोर करेगा, क्रोमोप्लास्ट की वजह से पॉलिनेशन होता है और chloroplast की वजह से फोटोसिंथेसिस होता है। इसलिए chloroplast को एक चीज और कहते हैं, क्या कहते हैं? Kitchen of the cell. Cell का किचन कहते हैं क्योंकि यहीं पे तो क्या बन रहा है, फूड बन रहा है, ठीक। In next video we will talk about vacuoles. Thank you guys.